अगर आप भी अपने पार्टनर से तलाक लेना चाहते हैं तो तलाक लेने के नए ग्राउंड आ चुके हैं। इन ग्राउंड के तहत में आप एक तरफा तलाक भी ले सकते हैं और कुछ ग्राउंड तो ऐसे हैं जिनमें आप हाथों हाथ भी तलाक ले सकते हैं। एक साल तक का आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो चलो सारे ग्राउंड आपको बताता हूँ विद जजमेंट के साथ मैं बताऊंगा। देखिए पहली चीज तो पहला तो supreme court का जजमेंट है अभी का है। इसमें बता दिया कि अगर कोई वाइफ अपने पति का जीना हराम रखती है, उसको सुकून से नहीं रहने देती है, और ऐसे में अगर पति के पास में कोई ऐसे सबूत हैं तो पति क्या कर सकता है, एक तरफा तलाक ले सकता है। ये उसके पास में ग्राउंड है जी और ये supreme court की जजमेंट है अभी की। इसके अलावा फिर एक चीज बता दी कि अगर पत्नी फोर्स करती है घर जमाई रहने के लिए कि तुमको जो है मेरे माँ बाप के साथ में रहना पड़ेगा, घर जमाई बनने के लिए अगर उसको कह रही है, तब ऐसे में भी क्या कर सकता है पति, एक तरफा तलाक ले सकता है। ये भी supreme court का जजमेंट है जी, ठीक है, अभी का जजमेंट है। इसके अलावा अगर पत्नी जो है वो छोटी छोटी बात पे नाराज हो जाती है, ठीक है, बिना वजह अगर छोटी छोटी बात पे नाराज हो जाती है और पति अगर उस बात से परेशान है, तंग हो चुका है, तो उसको क्रूरता माना गया है और ऐसे में पति जो है वो क्या कर सकता है, अपनी पत्नी से एक तरफा तलाक ले सकता है। ये छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट का अभी का जजमेंट है, ठीक है, आठ दिसंबर का जजमेंट है। तो ऐसे में पति एक तरफा तलाक ले सकता है। इसके अलावा अगर पत्नी जो है वो अपने पति के साथ में गाली गलौज करती है या उसके माँ बाप के साथ में गाली गलौज करती है, तब ऐसे में पति जो क्या कर सकता है, एक तरफा तलाक ले सकता है जी। ये भी उसके पास में राइट है, पति के पास में ग्राउंड आ चुका है, ये भी छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट की जजमेंट है, ठीक है। इसके अलावा अगर वाइफ जो है पति को इंटरकोर्स करने के लिए मना करती है, संबंध बनाने नहीं देती है, तब ऐसे में पति क्या कर सकता है, एक तरफा तलाक ले सकता है। ये भी छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट की जजमेंट है, अभी पंद्रह दिसंबर की जजमेंट है। या फिर वाइफ भी यहाँ पे क्या कर सकती है, अपने पति से divorce ले सकती है। अगर पति जो है उसके साथ में ऐसा काम नहीं करता है, वाइफ उस चीज से नाराज है, भाई नहीं बन रही है बात, तो फिर पत्नी भी क्या कर सकती है, उससे एक तरफा तलाक ले सकती है। ये भी अभी पंद्रह दिसंबर का ही जजमेंट है, बिल्कुल लेटेस्ट जजमेंट है। इसके अलावा अगर कोई वाइफ किसी पति के ऊपर, यानी कि अपने पति के ऊपर कोई झूठा मुकदमा दर्ज करवाती है, किसी भी तरह का झूठा मुकदमा दर्ज करवाती है, अगर वो मुकदमा झूठा साबित हो जाता है तो पति के पास में ग्राउंड आ जाता है कि वो क्या कर सकता है, एक तरफा तलाक ले सकता है। ये भी अभी छत्तीसगढ़ का ही जजमेंट था। इसके अलावा मुंबई हाईकोर्ट का जजमेंट है और ये supreme court का भी जजमेंट है। इसमें बात बता दी कि अगर कोई वाइफ किसी और के साथ में अगर रिलेशन में है, अफेयर में है, और पति के पास में उसका अगर सबूत है तो पति क्या कर सकता है, उससे एक तरफा तलाक ले सकता है और ऐसे में उसको मेंटेनेंस भी नहीं देना पड़ता। लेकिन पति के पास में सबूत होना चाहिए। सबूत के तौर पे क्या क्या दे सकता है, अगर आपके पास में उसकी कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग अपने बॉयफ्रेंड के साथ में बात करते हुए, वो आप लगा सकते हैं। अगर आपके पास में उसकी व्हाट्सअप चैट है जिससे पता लग जाए कि हाँ ये उसके साथ में ऐसी ऐसी बातें हो रही है, तो वो भी एक सबूत है। या फिर आपके पास में उनकी कोई फोटो है, वीडियो है दोनों के साथ की, तो वो तो एक सबूत होता ही है। एक चीज और बता देता हूँ, कुछ सबूत पेश करने के ना ढंग होते हैं और नए कानून में सबूत पेश करने का ढंग बदल चुका है।
तो सबूत अब कैसे पेश करने होते हैं कोर्ट के अंदर, अगर आप ये चीज भी जानना चाहते हो ना तो मेरे को कमेंट कर दो, मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। अब सबूत पहले की तरह पेश नहीं होंगे, क्योंकि अब पहले वाले कानून में तो है ना व्हाट्सअप चैट का, इंस्टाग्राम चैट का कोई जिक्र नहीं था। अब नया कानून, नया कानून बदल गया तो जमाने के हिसाब से कानून बदला। अब एआई इतना फास्ट हो चुका, उसको भी एविडेंस एक्ट के अंदर लिया गया है। तो नए तरीके क्या है सबूत पेश करने के, अगर आपको इसके ऊपर वीडियो चाहिए, जानकारी चाहिए, आप कमेंट कर दो। जितने ज्यादा कमेंट आएंगे मैं उतना जल्दी वीडियो आपको बना के दे दूंगा। उसमें आपको बता दूंगा कि व्हाट्सअप की स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे होती है, व्हाट्सअप चैट कैसे रिकॉर्ड की जाती है, इंस्टाग्राम की चैट, फेसबुक की चैट, इनको सबूत कैसे बना के कोर्ट में पेश किया जाता है, कौन सा सेक्शन होगा, कैसे वेरिफिकेशन होगा, सारी चीजें, कैसे उसका सर्टिफिकेट बनेगा, टोटली बता देंगे आपको, ठीक है। इसके अलावा अगर पत्नी बार बार मायके चली जाती बिना कारण के, बैग उठाया और भाग गई, अगर पत्नी मायके चली जाएगी और अगर पति उसको लेने जाता है और वहां पति आने से, पत्नी अगर आने से मना कर देती है, तब पति क्या कर सकता है, आते आते रास्ते में ही divorce case लगवा सकता है। ये है पंद्रह दिसंबर का जजमेंट, अभी बिल्कुल लेटेस्ट जजमेंट है, एक तरफा तलाक, कि अगर पत्नी बिना किसी कारण उठाया बैग और मायके चलेगी और पति लेने गया नहीं आ रही है, तो ऐसे में पति एक तरफा तलाक ले सकता है। इसके अलावा एक और अभी दिल्ली हाई कोर्ट का जजमेंट था, दस दिन पहले का जजमेंट है कि अगर आप हिंदू धर्म से हैं और आपकी वाइफ अगर सिंदूर नहीं लगाती है या चूड़ियां नहीं पहनती है, यानी कि दुनिया को ये शो ऑफ करवा रही है कि मैं अभी भी एक कन्या कुंवारी हूं, तो ऐसे में पति क्या कर सकता है, एक तरफा तलाक ले सकता है। ये दिल्ली हाई कोर्ट का अभी का जजमेंट है, पंद्रह दिन पहले का ही, ठीक है। इसके अलावा अगर वाइफ आपके घर में है और आप जिस भी एरिया से हैं पूरे भारत में, आपके यहाँ पे जो कपड़े पहनने का जो रीति रिवाज है, जैसे राजस्थान में है भाई घाघरा पहनने का है, घूंघट निकालने का जो भी रिवाज है, अगर पत्नी उस रिवाज से हटके अगर कपड़े पहनती है, थोड़ी मॉडर्न बनती है, ठीक है, रिवाज के अकॉर्डिंग है, ये नहीं है कि हम भाई मेरे घर की बेटी भी तो जींस टॉप पहन रही है, बहुओं को हम पहनने नहीं दे रहे, वो चीज़ नहीं है, रिवाज के लिए, ठीक है। आपके एरिया का, आपके फैमिली का जो रिवाज है, रिवाज के अकॉर्डिंग वो कपड़े पहन रही है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर वो कुछ ज़्यादा ही स्मार्ट मॉडर्न बन रही है और वो चीज़ अगर आप लोगों को पसंद नहीं है कि आपकी वाइफ ऐसे कपड़े क्यों पहन रही है, तब ऐसे में पति क्या कर सकता है, एक तरफा तलाक ले सकता है जी, ठीक है। अगर आपकी पत्नी हाउस वाइफ है, ये है जजमेंट मुंबई औरंगाबाद का, कब का है भाई, इक्कीस अक्टूबर का, ये भी अभी पीछे का ही है। अगर आपकी पत्नी हाउस वाइफ है और वो अगर घर का काम नहीं करती है, ठीक है, यानी कि वो कहते हैं ना पड़े पड़े दस बजे उठती है, तो और वो चीज़ अगर आपको पसंद नहीं है, अब वो हाउस वाइफ है, देखो शादी से पहले अगर आप लोगों की बात हुई है, ये बात हुई है कि भाई लड़का कमा रहा है, कमाएगा, लड़की को सिर्फ घर संभालना है। अगर वो हाउस वाइफ है और ये बात पहले तय हो चुकी थी और अब अगर वो घर का काम भी नहीं करती है, तब ऐसे में पति जो है क्या कर सकता है, divorce ले सकता है, एक तरफा तलाक ले सकता है, ठीक है। इसके अलावा फिर आगे आपका supreme court का मैटर भाई, supremecourt में फिर बता दिया कि अगर अगर कोई आपके माँ बाप से अलग रहने के लिए आपको धमकी देती है, आपकी वाइफ, supreme court का जजमेंट है, अगर आपकी वाइफ आपके माँ बाप से अलग रहने के लिए धमकी देती है, कहती है कि अपने माँ बाप के साथ या उसको चुन लो या मुझको चुन लो, तो ऐसे में पति क्या कर सकता है, पति एक तरफा तलाक ले सकता है। ये पति के पास में ग्राउंड आ चुका है। या फिर ऐसी आपको धमकी भी देती है तब भी पति क्या कर सकता है, तलाक ले सकता है। इसके अलावा अगर आपका बच्चा है, आपकी पत्नी के पेट में आपका बच्चा है और वो अगर गिरा देती है बच्चे को, जानबूझ के मिसकैरेज कर लेती है, अबॉर्शन कर लेती है, कोई और गोली वोली खा लेती है, और अगर आपके पास में उसका सबूत है, supreme court का जजमेंट है, इसको भी क्या क्रुएल्टी माना गया है, साफ लिख रखा है क्रुएल्टी माना गया है, और पति क्या कर सकता है, इसको divorce दे सकता है। तो ये कुछ नए तरीके थे, ग्राउंड थे, अगर आपके साथ में ऐसा हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा कुछ ग्राउंड ऐसे हैं जो शादी आप शून्यकरण करवा सकते हो, जीरो शादी करवा सकते हो, उसके बारे में आपको और बता देता हूँ, ठीक है। अगर आपकी शादी धोखे से हुई है, यानी कि शादी के बाद आपको पता चला कि लड़की की एज वो नहीं है, आपको शादी के बाद पता चला कि लड़की को कोई भयंकर बीमारी है, जानलेवा बीमारी है, आपको बाद में पता चला कि लड़की का पहले कुछ शादी हो चुकी थी, वो आपसे छुपाई गई है, किसी भी तरह का अगर आपके साथ में धोखा हुआ है, ऐसे में आप शादी को एक साल के अंदर अंदर आप शून्यकरण करवा सकते हैं, ठीक है। सेकंड चीज, अगर जिस टाइम आपकी शादी हुई है और अगर आपकी शादी के टाइम पे आप बालिग नहीं थे, यानी कि लड़की की उम्र 18 साल नहीं थी लड़की की, और लड़के की उम्र 21 साल नहीं थी, दोनों में से किसी की भी एज कम थी, तब ऐसे में दोनों में से कोई भी एक क्या ले सकता है, एक तरफा तलाक लेके अपना, एक तरफा नहीं वो तो शून्यकरण हो जाएगा, तलाक शून्यकरण हो जाएगा, ऐसे में तलाक का शून्यकरण हो जाएगा, वो शादी शादी नहीं रहेगी। तो किसी भी तरह का अगर आपके साथ में धोखा हुआ था शादी से पहले, आप उसके बेस पे आप शादी कैंसिल करवा सकते हैं, या आपकी एज कम थी आप शादी कैंसिल करवा सकते हैं। अब बताता हूँ हाथों हाथ तलाक के लिए। अगर आप अपने पार्टनर से हाथों हाथ तलाक लेना चाहते हैं, उसका भी supreme court का जजमेंट था, कहाँ गया ये वाला, ये हाथों हाथ तलाक के लिए, ठीक है। अगर आप हाथों हाथ तलाक लेना चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि मेरे को एक साल तक का टाइम पीरियड मेरे को इंतजार करना चाहिए, अब मैं इसके साथ में नहीं रहना चाहता, ऐसे में एक शक के लिए भी था भाई, एक हाई कोर्ट का जजमेंट बताना भूल गया मैं बीच में, ये पेज पलट गया, हाँ ये अभी दिखाया मेरे को शक के लिए, कहाँ गया कहाँ गया, देखो जरा। अगर कोई पत्नी आप पे शक करती है अफेयर के लिए, ठीक है, उसको भी क्रुएल्टी माना गया है। अगर उसके पास में सबूत नहीं है कि आपका अफेयर किसी के साथ में है और सिर्फ वो आप पे शक करे जा रही है, शक करे जा रही है, शक करे जा रही है, और उस शक के चलते अगर उसने आपका जीना हराम किया है, ये supreme court का जजमेंट है my dear, ठीक है। तब ऐसे में पति एक तरफा तलाक ले सकता है। वो एक तरफा वाला ये बता रहा था, हाथों हाथ वाला, ये हाथों हाथ का तलाक। देखो अगर आप दोनों राजी हैं कि अब आपका घर आगे नहीं चल सकता, एक साथ नहीं चल सकता, ऐसे में आप दोनों क्या कर सकते हैं, एक साथ जाके कोर्ट में एक मिनट में साइन करके और एक दिन में अपनी शादी को खत्म कर सकते हैं। किसी को एक साल तक का इंतजार करने का भी जरूरत नहीं है। यानी कि mutual divorce अब जो होंगे वो हाथों हाथ हो सकेंगे। उसके लिए आप supreme court में आर्टिकल 142 के तहत में जाके एप्लीकेशन लगा सकते हैं, लेकिन उसके लिए पहले आपको लोअर कोर्ट में जाना पड़ेगा। तो अगर आप भी अपने पार्टनर से अब एक तरफा तलाक लेना चाहते हैं या फिर हाथों हाथ तलाक लेना चाहते हैं, तो हाथों हाथ तलाक के लिए तो आपको mutual divorce में फिर जाना पड़ेगा, तो वहां से आपको ये रिलीफ मिल सकती है। तो अगर आपके साथ कुछ ऐसा हो रहा है, आप भी चाहते हो कि अब आपके एक साथ नहीं बन सकती, एक साथ एक घर में नहीं रह सकते, तो आप अगर अलग रहना चाहते हैं तो इन जजमेंट्स का फायदा उठा सकते हो, ठीक है। इन जजमेंट्स के साथ में इन ग्राउंड का फायदा आप उठा सकते हो, ये ग्राउंड लगा के आप भी अब divorce ले सकते हैं। तो ये कुछ जानकारी थी divorce के लिए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे शेयर कर दीजिए, नहीं अच्छी लगी तो इसको डिसलाइक कर लीजिए, अदरवाइज इसको लाइक कर लीजिए। किसी और टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए आप मेरे को बता दीजिए, मैं आपको वीडियो जरूर बना के दे दूंगा, ठीक है। और कोई और आपका सुजेशन है किसी भी चीज़ से लिए या फिर कोई भी अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप जानकारी के लिए नीचे मेरा व्हाट्सअप का नंबर है, वहाँ पे व्हाट्सअप पे आप मैसेज कर सकते हैं। मेरे को अगर इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है, ये मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है। तो ठीक है my dear, उम्मीद करूंगा ये जानकारी आपको कुछ हद तक पसंद आई होगी, या कितनी पसंद आई है, या आपका कोई और सुजेशन है, ये जो जजमेंट है ये सही आए हैं, ये फैसले गलत आए हैं, ठीक है। एक चीज़ और भी बता देता हूँ भाई, ये जितने जजमेंट मैंने आपको दिखाए हैं ना, ये फाइनल जजमेंट थे। ये नहीं है कि एक बार ये जजमेंट आ गए इसके बाद में फिर ये मामले अपील में चल रहे हैं। ये चीज़ पहले मैंने खुद कंफर्म की थी, इनमें से कोई भी जो चीज़ मैंने बताई है वो अभी तक अपील में नहीं चल रही है, मतलब ये फाइनल जजमेंट है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैंने जो चीज़ आपको बताई उसकी अपील कहीं पे लगी हुई है तो क्या पता कल को बदल जाए। तभी मैं जजमेंट के साथ में, प्रूफ के साथ में मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड किया है, बनाया है आप लोगों के लिए, ताकि एक एक चीज़ का अपने पास में प्रूफ हो। जो चीज़ बताई है उसकी एक एक चीज़ की जजमेंट है विद प्रूफ के साथ में। जो हाई कोर्ट का था वो हाई कोर्ट का, जो supreme court का वो supremecourt का है, और ये फाइनल जजमेंट थी, ठीक है my dear. तो अगर आपको किसी भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करें, आपको वीडियो जरूर मिलेगा, उस टॉपिक से रिलेटेड आपको जानकारी जरूर मिलेगी। Thank you, thank you my dear.